हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल LL.B Videos में। आज हम बात करते हैं भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा 378 और 379 कि 378 क्या है और इसमें क्या सजा का प्रावधान है। सेक्शन यानी धारा को लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। भारतीय दंड संहिता की धारा 378 की परिभाषा की बात करें तो जब कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति की सहमति के बिना किसी भी व्यक्ति के कब्जे से बेईमानी से किसी संपत्ति को लेने का इरादा रखता है या फिर चोरी के इरादे से उस संपत्ति की जगह बदल देता है तो ऐसा करना चोरी कहलाता है। कोई भी चीज़ जब तक धरती से जुड़ी होती है तब तक वह चल संपत्ति होती है और चोरी का विषय भी नहीं होती। जो भी चीज़ें धरती से जुड़ी हुई है और हिलाई भी नहीं जा सकती वह अचल संपत्ति कहलाती है, उनकी चोरी भी नहीं की जा सकती। लेकिन जैसे ही कोई भी वस्तु धरती से अलग कर दी जाती है, अलग हो जाती है, तो वह उसी समय चोरी का विषय बन जाती है। फॉर एग्जाम्पल, राम ने श्याम की सहमति के बिना उसके ज़मीन से एक पेड़ की चोरी के इरादे से काट दिया, उसने उस पेड़ को धरती से अलग कर दिया, तो वह उसी समय चोरी का विषय बन गया। चलिए देखते हैं सेकंड एग्जाम्पल। राम को एक बैलगाड़ी मिलती है जिसमें एक खजाने की पेटी होती है। तब राम उस बैलगाड़ी को चुपके से वहां से कहीं और लेकर चला जाता है ताकि वह बेईमानी से खजाना ले सके। जैसे ही राम ने बैलगाड़ी को चलाना शुरू करता है तो राम चोरी का अपराध घटित कर देता है, तो यह चोरी मानी जाएगी। चलिए जानते हैं चोरी के आवश्यक तत्व क्या है। किसी भी वस्तु को उठाते समय उस व्यक्ति की सहमति नहीं होनी चाहिए जो उस वस्तु का मालिक है। सेकंड, उस वस्तु को उठाने वाले का इरादा बेईमानी का होना चाहिए। ये दो चीजें चोरी के अपराध के लिए आवश्यक तत्व हैं। बेईमानी से किसी वस्तु के इरादे की बात करें तो बेईमान इरादे तब मौजूद होते हैं जब संपत्ति लेने वाला व्यक्ति खुद को गलत लाभ, दूसरे को गलत तरीके से नुकसान पहुंचाने का इरादा रखता है। इसे इरादे को एनिमस प्रोंडी यानी स्टील का इरादा भी कहा जाता है। इसके अलावा सद्भावना से किया गया काम या फिर गलती से किया गया काम चोरी नहीं कहलाता है। वस्तु के मालिक द्वारा चोरी कब होती है? जब कोई भी संपत्ति अदालत के द्वारा अटैच की गई है, ऐसी संपत्ति को संपत्ति का मालिक अपने कब्जे में लेता है या उसे यहाँ वहाँ करने की कोशिश करता है तो यह मालिक द्वारा चोरी कहलाती है। जहाँ पर कोई पत्नी अपने पति की संपत्ति को अपने घर से बेईमानी के इरादे से हटा देती है या कहीं पर भेज देती है तो ऐसा करना पत्नी के द्वारा चोरी कहलाता है। हालांकि एक हिंदू महिला अपने स्त्री धन को अपने पति से पूछे बिना यहाँ वहाँ करती है तो यह कार्य चोरी नहीं कहलाता है। अगर कोई व्यक्ति चोरी के उद्देश्य से किसी व्यक्ति के कब्जे से संपत्ति बिना उसकी सहमति से लेता है, चाहे वह व्यक्ति उस वस्तु का मालिक नहीं भी है, तब भी यह चोरी होगी, क्योंकि चोरी एक चोरी होती है। चलिए जानते हैं भारतीय दंड संहिता की धारा 378 के लिए क्या सजा का प्रावधान किया गया है। चोरी के अपराध के लिए सजा को भारतीय दंड संहिता की धारा 379 में परिभाषित किया गया है, जिसमें कहा गया है यदि कोई भी व्यक्ति चोरी करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसे एक वर्ष का कारावास, जिसे तीन वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, या फिर जुर्माना या फिर दोनों से दंडित किया जाएगा। यह गैर जमानती और संज्ञेय अपराध है और किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय है। ये अपराध पीड़ित व्यक्ति द्वारा या संपत्ति के मालिक द्वारा समझौता करने योग्य है। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी है तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड आईडी को फॉलो। Thank you.